नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, UPPCS और RO ARO की तमाम परीक्षाओं में जो भी प्रकार के निबंध पूछे जाते हैं उनके संबंध में हम लोग अपनी डिटेल्ड एनालिसिस कर रहे हैं, जिसके बारे में आपको पिछले वीडियोस के माध्यम से आपको सूचित भी किया गया था कि इस परीक्षा से रिलेटेड यानी निबंध की परीक्षा से रिलेटेड इसकी एक संपूर्ण तैयारी हम लोग फ्री में आपको करवाने जा रहे हैं, जिसमें आपको टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से करवाई जाएगी तैयारी, तो साथ ही वीडियो सीरीज के भी माध्यम से आपको काफ़ी सारी बातें बताई जाएंगी, निबंध डिस्कस किए जाएंगे। इसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम लोग इसी वीडियो सीरीज का दूसरा भाग लेकर आए हैं, जिसमें हम लोग ये समझ रहे होंगे कि जो साहित्य और संस्कृति पर निबंध पूछा जाता है उसमें किस प्रकार के निबंध पूछे जाते हैं, क्या एक स्ट्रेटजी हम लोग उन निबंधों के लिए फॉलो कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं कि जो खंड का है हमारा, देखिए जो निबंध का पेपर होता है तो वो खंड का जो है उसका जो सबसे पहला निबंध होता है वो है साहित्य और संस्कृति का। अब यहाँ पे एक बात इंपॉर्टेंट हो जाती है कि जब ये खंड का यानी कि सबसे पहला निबंध जो आपको लिखना है, अब देखिए पहले जो कॉपियां मिलती थी, I think 2016 से पहले वाली जो कॉपियां मिलती थी UPPSC की परीक्षाओं में, यानी मेंस वगैरह देने जब जाते थे उस समय में जो कॉपियां मिलती थी वो ऐसी मिलती थी कि उसमें कोई भी प्रश्न का नंबर नहीं दिया रहता था, केवल आपको आंसर राइटिंग के लिए कॉपी मिल जाती थी। उसमें आप अपने हिसाब से, अपनी सहूलियत के हिसाब से आप कोई भी निबंध पहले लिख सकते थे, यानी नाइन सेक्शंस में से किसी भी निबंध को आप उठा के सबसे पहले अटेम्प्ट कर सकते थे। परंतु 2017 से लगभग जो है ये आपका हो सकता है 2016 या 2017 से, मुझे याद नहीं आ रहा है, पर 2017 से ये आपका शुरू हो गया कि उसमें आपको एक पर्टिकुलर प्रश्न जो सबसे पहला प्रश्न है वो सबसे ऊपर लिखा रहता है। उन्हीं तीन सेक्शंस, उन्हीं तीन निबंधों में, यानी खंड का जो है सेक्शन ए है, इसमें तीन तरह के निबंध होंगे, उनमें से आपको जो निबंध छांटना है वो सबसे पहले ही लिखना है। अब यहाँ से एक समस्या ये आती है कि पहले के समय पे क्या होता था कि जो भी निबंध हम लोग को सबसे अच्छा आता था वो हम लोग सबसे पहले लिख देते थे, परंतु अब ये समस्या है कि आपको आता हो या ना आता हो, आपको यहाँ पे निबंध सबसे पहले वही वाला लिखना है जो उस खंड में दिया गया है। अब इसमें एक महत्वपूर्ण जो विषय आता है वो आता है साहित्य और संस्कृति। और जितना मैं जानता हूँ ज़्यादातर लोग ऐसा करते हैं कि साहित्य और संस्कृति विषय पर जो निबंध है वो अक्सर छोड़ के चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि उसके साथ में जो खंड का में अन्य दो जो टॉपिक रहते हैं वो होते हैं सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र। इस पर निबंध लिखना थोड़ा सा कंपेरेटिवली आसान रहता है, हालांकि ये अन्य बातों पर भी डिपेंड करता है कि उस बार कौन सा निबंध पूछा गया, परंतु फिर भी एक अमूमन ऐसा देखा गया है कि सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र में ये निबंध थोड़ा सा आसान रहता है, साहित्य और संस्कृति में थोड़ा मुश्किल रहता है। परंतु यहाँ पर मैं आपको एक बात ये बताना चाहूँगा कि पहली बात कि आप लोग देखिए एक स्ट्रेटजी जरूर फॉलो कीजिए कि जब ये खंड का है तो खंड का का मतलब आपका सबसे पहला निबंध यही होने जा रहा है, तो इसलिए आप लोग इस निबंध को बहुत अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। ठीक है, बहुत अच्छे से अगर आप प्रिपेयर करेंगे तो आपकी पूरी जो निबंध की कॉपी है, आपकी पूरे निबंध में आप तीनों निबंध जो भी लिखेंगे उन तीनों निबंध का आपका एक जो धारणा बनेगी एग्जामिनर की, जो आपकी कॉपी चेक करेगा, जो इवेल्युएट करेगा, उसकी ये धारणा बनेगी कि आपके पहले निबंध के आधार पे आपने जैसा अपना पहला निबंध लिखा होगा वैसे ही के आधार पे वो थोड़ा बहुत मान के चलेगा कि इसका लेवल ये है। तो इसलिए पहला निबंध आपका बहुत प्रभावी होना चाहिए। अगर पहला निबंध आपका प्रभाव नहीं छोड़ पाया और एग्जामिनर को किसी भी प्रकार से रुष्ट या निराश कर दिया, तो आप ये मान के चलिए कि उसका निबंध बाकी के निबंधों पर भी उसका अंक जो है, अंकों पर प्रभाव देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो एक बात तो आप ये मान के चलिए कि खंड का आपको बहुत मजबूत करना है। यानी यहाँ से अगर हम बात करें कि जो हमारी स्ट्रेटजी का पहला हिस्सा है वो ये है कि आप तीनों खंडों में, खंड का, खंड ख और ग, इन तीनों में आप लोगों को सबसे ज़्यादा फोकस करना है खंड क पे। वो इसीलिए करना है ताकि आपके निबंध की ओवरऑल एक भूमिका जो है, मतलब तीनों निबंधों का एक अच्छी शुरुआत हो सके। ठीक है, उसके बाद देखिए तो साहित्य और संस्कृति को यूं तो लोग छोड़ के जाते हैं, पर यहाँ पर एक मैं कहूँगा कि इससे बेनिफिट आपको ये है कि इस निबंध, इस टॉपिक पे बेस्ड जो निबंध होते हैं उसका प्रेडिक्शंस बहुत आसान हो जाते हैं। प्रेडिक्शन मतलब भविष्यवाणी, कि इस निबंध की जो है भविष्यवाणी करना बहुत आसान होता है। मतलब अगर इसमें जो है मतलब क्या निबंध पूछे जाने हैं ये आमतौर पर बहुत ज़्यादा आसानी से कोई भी गेस कर सकता है। ज़्यादातर लोग जो है, जैसे मैं भी जब क्लास लेता हूँ तो मैं जो लास्ट में हमारा जो क्लासेस ख़त्म हो जाती है तो उसके बाद में मैं ये कहता हूँ कि ये ये संभावित निबंध हो सकते हैं जो आपकी परीक्षा में पूछे जाएं। और उसमें अक्सर ये देखा गया है कि तीन में से तीनों निबंध वो जो है आ, मतलब उनमें से फंस जाता है। उसका कारण ही यही है कि यहाँ पर जो साहित्य और संस्कृति है उसमें लगातार एक सेम टाइप का ही पैटर्न देखने को मिल रहा है जो कि इसमें पूछा जाता है। अब बात करते हैं कि वो पैटर्न कौन से हैं। यानी कि अगर हम लोग साहित्य और संस्कृति पे जब हम लोग अपनी वीडियो सीरीज के माध्यम से क्लास शुरू करेंगे तो हम किन किन निबंध पे फोकस करें जिससे कि हमारा साहित्य और संस्कृति पे सारा का सारा निबंध कंप्लीट हो जाए। ठीक है, तो साहित्य और संस्कृति के लिए देखिए सबसे पहले तो कि इसमें मुख्यतः जो है पांच प्रकार के निबंध पूछे जाते हैं। अब पांच प्रकार के निबंध आप लोग बाद में इसका एक, मैं हट जाऊंगा तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आपको कोई नोट्स बनाने की जरूरत नहीं रहेगी। ठीक है, और ऐसे ही मैं अपनी निबंध की भी क्लासेस में करूंगा, जब भी मैं निबंध पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे मैं उसके पॉइंट्स लिख दूंगा, आप लोग उसको स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो उससे आपको नोट्स, क्योंकि मैं अलग से तो नहीं प्रोवाइड करा सकता, टीम की कमी की वजह से, पर अभी आप ये मान के चलिए कि अभी तब तक के लिए आप ऐसा एक उपाय कर सकते हैं। फिलहाल देखिए कि साहित्य और समाज, इसमें जो है पांच प्रकार के निबंध हमारे साहित्य और संस्कृति में पूछे जाते हैं। अगर आप इन प्रकारों को तैयार कर लिए तो आप साहित्य और संस्कृति के लगभग सारे निबंध जो है वो तैयार कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहला प्रकार है साहित्य और समाज। अब इसका एग्जाम्पल आप देख लीजिए, ये निबंध, ये टॉपिक जो इतना ज़्यादा पूछा गया है कि मतलब आ, हमारे ख्याल से शायद 15 से 20 बार से भी ज़्यादा पूछा गया होगा। RO ARO परीक्षा, beo और आपकी अगर ये UPPCS अपर पीसीएस की परीक्षाओं को मिला दिया जाए, पहले जो लोअर पीसीएस में पूछे जाते निबंध, जो कि जब उस समय का लोक सेवा आयोग उसको कराता था, उन सभी को मिला दिया जाए तो ये निबंध कम से कम 20 बार से कम नहीं पूछा गया होगा। ठीक है, तो इसमें देखिए, अब इसमें पूछा क्या क्या जाता है, तो एग्जाम्पल में आप देख लीजिए कि इसका अंतर संबंध, ये दर्पण है कि प्रतिबिंब है, ये पूछ लिया जाता है। समाज के नवनिर्माण में भूमिका पूछी जाती है। तो इस पे हम लोग जो है बेसिकली जब हम लोग इस टॉपिक को कवर कर रहे होंगे अपने वीडियोस के माध्यम से, तो इसमें मैं आपको बताऊंगा कि इस निबंध को अगर आप कर लेते हैं, मतलब आप साहित्य और समाज के अगर आप कर लिए तो इससे रिलेटेड जितने भी प्रकार के पूछे जाएंगे वो सब आपका मोटा मोटा उसी निबंध में कवर हो जाएगा। ठीक है, दूसरी बात, अच्छा देखिए ये पांच जो प्रकार हैं, ये अगर आपके 40 निबंध पूछे गए हैं साहित्य और संस्कृति, मान लीजिए मैं एग्जाम्पल देता हूं, अगर 40 निबंध पूछे गए हैं तो उसमें 35 से 36 निबंध जो है वो इन्हीं पांच प्रकारों में ही कवर हो जाएंगे। लेकिन इसके बाद भी तीन चार निबंध ऐसे बचेंगे जो कि इनमें नहीं कवर होंगे। अब वो एक एक्सेप्शन केस है। अब उन एक्सेप्शंस को पकड़ के हम लोग जो है वो तैयारी नहीं कर सकते हैं कि कई बार ऐसा प्रश्न पूछ दिया जाता है कि मान लीजिए आपके जीएस में भी कई बार होता है कि वो लोग कोई भी प्रश्न बहुत कठिन से पूछ देते हैं और वो किसी एक बुक में मिल जाता है पर्टिकुलरली, तो फिर एक हवा चल जाती है पूरा इलाहाबाद दिल्ली में कि नहीं आप इस बुक से ही पढ़िए क्योंकि वहाँ से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अरे भाई, ज़्यादातर प्रश्न तो आपकी नॉर्मल बुक से ही पूछे जा रहे हैं, तो आप उस एक को ही क्यों पकड़ के आप अपना सोर्स चेंज कर रहे हैं? तो ऐसा बहुत ज़्यादा देखा जाता है। इसीलिए मैं यहाँ पे भी कहूँगा कि अगर कुछ एक्सेप्शनल आप ही के केस में पूछ लिया जाए तो फिर आपके पास बाकी भी तो ऑप्शन है ना, सामाजिक और राजनीतिक का ऑप्शन है। लेकिन अगर आप साहित्य और संस्कृति का अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप ये मान के चलिए एक टॉपिक हम लोग तैयार करेंगे साहित्य और समाज का। इसके बारे में जैसे हम लोग पिछले बार जो है अपने टेलीग्राम ग्रुप में ये प्रैक्टिस के लिए इसकी भूमिका दिए थे लिखने को, अंतर संबंध, साहित्य और समाज का अंतर संबंध, इसकी भूमिका लिखने को दिए थे। तो ऐसे करके हम लोग अब इस बार का जो टॉपिक है वो है कि साहित्य और समाज पर निबंध लिखने को। तो ऐसे ही करके हम लोग एक टॉपिक दे के उसके बाद उसका जो है एक प्रॉपर इवेल्युएशन करके लोगों के जो भी निबंध आते हैं उसका इवेल्युएशन करने के बाद में और उसका एक मॉडल ऐसे भी देते हैं। तो ये सारी चीज़ें इसके साथ में हम लोग वीडियो के माध्यम से भी इसको डिस्कस करेंगे कि इसके क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोग अपने निबंध में डाल सकते हैं। ठीक है, अच्छा उसमें जो ये देखिए कि ज़्यादातर लोगों का जो ऐसे आया था, हमें किसी के भी ऐसे में ऐसा नहीं मिला कि उन्होंने अंतर संबंध सही लिखा हो।
तो सभी के उसमें जो है ऐसे में अंतर संबंध वो गलत लिखे हुए थे। तो ध्यान दीजिए, यहाँ पे सा के ऊपर भी एक बिंदी होती है, ब के ऊपर बिंदी होती है, और ज़्यादातर लोगों ने लिखा क्या था, वो सा के ऊपर बिंदी नहीं लगाते हैं, क्योंकि ये बिंदी जो है वो जब ऐसे आता है तो यहाँ पे बिंदी आती है, तो ज़्यादातर लोगों ने नहीं लगाया था। और आपका ये अगर पहले ही आप जो है सबसे पहला निबंध आप सोचिए लिखें अपनी कॉपी का सबसे पहला निबंध, उसका सबसे ऊपर जो शीर्षक डाल रहे हैं उसी में आपने ये गलती कर दी, तो आप सोचिए कि एग्जामिनर पे क्या उसका प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, तो इसलिए आप लोगों को काफ़ी सारी महीन महीन बातें हैं जो आप लोगों को समझनी है। उसके अलावा देखिए साहित्य और संस्कृति जो है हमारा दूसरा टॉपिक हो गया। साहित्य और संस्कृति वैसे तो हमारा मेन टॉपिक है, उसी में एक तो आ जाता है साहित्य और समाज, दूसरा आ जाता है साहित्य और संस्कृति, इन्हीं दोनों का अंतर संबंध पूछ लेता है, या फिर साहित्य संस्कृति और राजनीति का त्रिकोण, इस पे भी एक बार पूछा है निबंध पीसीएस में। उसके बाद ये पूछ लिया जाता है कि सच्चा साहित्य राष्ट्रीय संस्कृति को पोषित करता है तो या उसकी पोषण में क्या भूमिका होती है, तो ये भी टॉपिक पूछ लिया जाता है। इस प्रकार से हम लोग देखते हैं कि एक पूछ लिया जाता है केवल संस्कृति पे बेस्ड कि भारत की सांस्कृतिक विरासत या फिर समेकित संस्कृति या विशेषताएं, तो एक जो है हम लोग एक दिन इसको भी डिस्कस कर लेंगे कि भारत की जो सांस्कृतिक विशेषताएं हैं उन सभी को डिस्कस कर लेंगे, ताकि इस पे बेस्ड जो भी प्रश्न आए वो सारे भी हल हो जाएं। ये भी प्रश्न करीब जो है चार से पाँच बार यही प्रश्न पूछा गया है। ये वाला बात करें तो दस पंद्रह बार पूछा गया है, ये वाला बात करें तो ये भी जो है आपका पाँच से छः बार हमें दिख जाता है कि साहित्य और संस्कृति पर जो है उससे बेस्ड निबंध पूछा गया है। उसके बाद देखिए बात करें कि ये पूछा गया है कि साहित्य का उद्देश्य क्या है, या फिर साहित्य में मूल्य कैसे होने चाहिए, साहित्य का मानक क्या होना चाहिए, साहित्य में लोक मंगल भावना वो कैसी है, या साहित्य में जो है ये जैसे तुलसीदास की अवधारणा है कि मतलब उन्होंने कहा था कि साहित्य को लोक मंगल होना चाहिए, तो वो लोक मंगल जो है वो उस पर बेस्ड प्रश्न आए हैं। ठीक है, इन चारों को हम लोग एक ही टॉपिक के अंदर देख लेंगे कि साहित्य के बारे में कि उसका उद्देश्य मानक वो कैसा साहित्य होना चाहिए, इसको भी हम लोग एक दिन में डिस्कस कर लेंगे। तो इससे आपका इस प्रकार के भी निबंध सारे एक ही में आ जाएंगे। और ये पाँच से छः बार ये भी पूछा गया है, क्योंकि ये चार तो टॉपिक ही आपके सामने लिखे हैं। उसके बाद देखिए एक कई बार ऐसा भी आया है कि यहाँ पे एक एक टॉपिक पे ही बेस्ड पूछ लिया गया है, जैसे कि कबीर पे पूछ लिया गया है, कबीर दास, प्रेमचंद, तुलसी, निराला, भक्तिकाल, रामचरितमानस, इन पे ही पूछ लिया गया है। अब चूंकि ये कबीर पे जो है निबंध हमारे ख्याल से चार या पांच बार पूछा गया है, तो ये चार या पांच बार जो है लगभग ये निबंध पूछा गया है। इसी प्रकार से प्रेमचंद, तुलसी पे पूछा गया है। तुलसी की सबसे प्रमुख रचना जो कि विश्व की सबसे ज़्यादा सफल रचना मानी जाती है रामचरितमानस, उस पर भी प्रश्न पूछा गया है। विश्व की सबसे सफल का मतलब जो आज भी कई घरों में लगातार उसको पढ़ा जा रहा है, तो यानी कि विश्व की सर्वाधिक पढ़ी जाने वाली रचना उस पर जो है निबंध आना तो बनता है साहित्य और संस्कृति में, तो उस पर भी पूछ लिया जाता है। उसके बाद भक्तिकाल जो है, भक्तिकाल चूंकि साहित्य का स्वर्णयुग कहलाता है तो उस पर भी निबंध पूछा गया है। तो ऐसे करके कई सारे इन मुख्यतः देखा जाए तो साहित्य और संस्कृति पर अगर हमें निबंध तैयार करना है तो हम इसमें केवल पांच प्रकार पे डिस्कस करेंगे और उन डिस्कशन से हमारा एक मोटा मोटा पूरा जितने भी साहित्य और संस्कृति के निबंध पूछे जा सकते हैं उन सभी के हम लोग मेजर एस्पेक्ट को कवर कर लेंगे। और ये बात अलग की है कि अब 40 में 36 बार जो है वो मतलब यही सब पूछे जा रहे हैं, लेकिन चार बार मान लीजिए वो आप ही केस में हो गया तो उसमें फिर आप दूसरे का सहारा लीजिएगा, सामाजिक राजनीतिक को भी हम लोग डिस्कस करेंगे और उसमें आप इसको कवर कर सकते हैं। फिलहाल जो है साहित्य और संस्कृति की बात हो रही है तो इन पांच विषयों से रिलेटेड हम लोग निबंध कवर करेंगे। इस संबंध में एक महत्वपूर्ण सूचना यह है कि आप लोगों के लिए दो टेलीग्राम ग्रुप चलाए जा रहे हैं, एक InFocus Civil Academy नाम से है और दूसरा UPPSC RO SA mains writing ऐसे करके है उसका नाम, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, यानी इस वीडियो के नीचे आप जब एरो डाउन करेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि वहाँ पे इन दोनों चैनल्स का लिंक मिल जाएगा। और अगर ना भी मिले या वो लिंक नहीं भी खुल रहा है तो आप उसको आप जाके डायरेक्ट अपने टेलीग्राम पे आप सर्च कर लीजिएगा इसी नाम से, तो भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, वहाँ पर आपको आप देखते हैं कि हर हफ्ते में एक टॉपिक मिल जाता है, उसका इवैल्यूएशन और मॉडल ऐसे दिया जाता है। उसी के साथ ही आप जो अन्य लोगों के भी जो ऐसे पढ़े जा पढ़े रहते हैं उसको भी आप देख सकते हैं, टॉपर्स के भी ऐसे देख सकते हैं, मॉडल ऐसे भी देख सकते हैं, और उसके साथ में वीडियो के माध्यम से जो भी आपको अपडेट दी जाती है वो भी वहाँ पे डाल दी जाती है। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर मिल जाती हैं। इसके साथ ही RO की तैयारी के लिए और भी तमाम सारे नोट्स ये सब भी वहाँ पर डेली बेसिस पर मुहैया कराए जा रहे हैं। जैसे ऐसे के लिए कई सारे ऐसे कोटेशंस वगैरह भी आपको डेली बेसिस पर दिए जाते हैं। तो ये साहित्य और संस्कृति का पोर्शन हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। उसका एक ओवरव्यू मैंने आज आज अपने निबंध के इस टॉपिक में मैंने आपको बताया है। अगली क्लास जो है उसमें हम लोग साहित्य और संस्कृति के सीधा विषय पर आएंगे और संभवतः साहित्य और समाज को शुरू करेंगे। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।